एक ऐसा दमदार कलाकार जिसने रंगमंच, आर्ट सिनेमा और कमर्शियल सिनेमा में अपना सिक्का जमाया। विलेनी हो या फिर गंभीर रोल हो, kulbhushan kharbanda ने हर रोल को बखूबी निभाया और मौका मिलने पर कॉमेडी भी खूब की। ब्लैक एंड व्हाइट सिनेमा के आखिरी दौर में अपना करियर शुरू करने वाले kulbhushan kharbanda अब वेब सीरीज में भी अपनी धमाकेदार एक्टिंग से अपने चाहने वालों का मनोरंजन कर रहे हैं। kulbhushan kharbanda का जन्म हुआ था ब्रिटिश इंडिया के पंजाब प्रांत के हसन अब्दल में 31 अक्टूबर सन 1944 को। 1947 में भारत के विभाजन के साथ ही यह इलाका पाकिस्तान में चला गया और कुलभूषण का परिवार भारत आ गया। कुलभूषण का ज्यादातर बचपन जोधपुर में बीता और वहीं से इन्होंने अपनी स्कूलिंग भी की। हालांकि बाद में इन्होंने देहरादून, अलीगढ़ और दिल्ली से भी अपनी कुछ पढ़ाई की थी। कुलभूषण ने अपना ग्रेजुएशन दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज से पूरा किया था और यही वो जगह भी बनी जिसने कुलभूषण को थिएटर की तरफ आकर्षित कराया। ये अपने कॉलेज के थिएटर ग्रुप से जुड़ गए और नाटकों में भाग लेने लगे। ये तो नाटकों में काम करना इन्होंने कॉलेज के दिनों में शुरू किया, लेकिन इस दिशा में इनका रुझान बचपन में ही होने लगा था। बचपन से ही ये कहानियां पढ़ने के शौकीन थे और हाथ में किताब लेकर बड़ी जोर जोर से कहानियां पढ़ा करते थे। किरोड़ीमल कॉलेज में ये लगातार थिएटर करते रहे और यहां से अपनी पढ़ाई पूरी होने के बाद भी इन्होंने अपने कॉलेज के ही कुछ दोस्तों के साथ मिलकर थिएटर करना जारी रखा। दोस्तों के साथ मिलकर ही इन्होंने अभियान नाम से अपना एक थिएटर ग्रुप बनाया था। बाद में ये यात्रिक नाम के एक थिएटर ग्रुप का हिस्सा बन गए जो कि दिल्ली में ही मौजूद था। इसी थिएटर ग्रुप के डायरेक्टर जॉय माइकल थे और ये ग्रुप हिंदी और अंग्रेजी भाषा में नाटक किया करता था। यहां ये बात भी बेहद खास है कि kulbhushan kharbanda इस ग्रुप से जुड़ने वाले वो पहले इंसान थे जिन्हें मेहनताना दिया जाता था। लेकिन अलग जितने भी कलाकार यात्रिक से जुड़े थे वो सब वॉलंटियर के तौर पर इसमें काम करते थे। लेकिन कुछ सालों बाद यात्रिक थिएटर पैसे की कमी के चलते बंद हो गया। यात्रिक के बंद होने के बाद kulbhushan kharbanda ने रुख किया कोलकाता का और इन्होंने पदातिक नाम का एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन कर लिया। लोग अक्सर इनका मजाक उड़ाते थे, नाते रिश्तेदार ना ताना मारते थे। इनसे कहते थे कि ये लड़का सिर्फ अपना समय खराब कर रहा है और एक दिन ये बेहद पछताएगा। मगर इसे एक्टिंग करने का इतना ही शौक है तो ये फिल्मों में काम नहीं कर रहा है, थिएटर में क्यों खुद को बर्बाद कर रहा है। लेकिन कुलभूषण का मन थिएटर में इतने गहरे तौर पर रम चुका था कि इन्हें लोगों की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था। बहुत ज्यादा पैसे ना मिलने के बावजूद भी ये रंगमंच में काम करते ही रहे। इसी बीच किसी ने श्याम बेनेगल को kulbhushan kharbanda के बारे में बता दिया था। ये वो वक्त था जब श्याम बेनेगल अपनी फिल्म अंकुर के चलते काफी मशहूर हो चुके थे। श्याम बेनेगल ने kulbhushan kharbanda के पास संदेश भिजवाया और कहा कि वो उनसे मिलने चाहते हैं, इसलिए कुलभूषण को मुंबई आना होगा।
लेकिन कुलभूषण ने यह कहते हुए इनकार कर दिया कि एक तो इतनी दूर जाने में खर्चा बहुत होगा और दूसरा कलकत्ते वाले को वो रोल नहीं देंगे। इसके बाद श्याम बेनेगल ने कुलभूषण को फ्लाइट की टिकट भेजकर मुंबई बुलवाया और इनका स्क्रीन टेस्ट लिया। यह बात भी गौर करने वाली है कि श्याम बेनेगल ने इससे पहले कभी किसी actor का स्क्रीन टेस्ट नहीं लिया था, लेकिन कुलभूषण की एक्टिंग से श्याम बेनेगल इतने ज्यादा प्रभावित हुए कि स्क्रीन टेस्ट के दौरान ही उन्होंने फैसला कर लिया था कि अब से यह actor उनकी फिल्मों का हिस्सा बनेगा। श्याम बेनेगल ने कुलभूषण के स्क्रीन टेस्ट को डेवलप करा के भी नहीं देखा। कमाल की बात यह भी है कि श्याम बेनेगल ने इन्हें अपनी फिल्म निशान में काम तो दिया था, लेकिन ये इनके करियर की पहली रिलीज फिल्म नहीं थी। दरअसल कुलभूषण को सई परांजपे ने भी इसी साल अपनी फिल्म जादू का शंख में एक रोल दिया था और यही फिल्म इनकी पहली रिलीज फिल्म बनी। इसके बाद रिलीज हुई थी श्याम बेनेगल की निशान। फिल्मों में इन्होंने जबरदस्त काम किया। इसके बाद तो ये श्याम बेनेगल की मंथन, भूमिका, जुनून, कलयुग जैसी फिल्मों में नजर आए। 1980 में यह नजर आए रमेश सिप्पी की फिल्म शान में। इस फिल्म में उन्होंने मेन villan शाकाल का किरदार निभाया था। इनका एक किरदार बेहद मशहूर हुआ और इस फिल्म में इन्हें रातों रात पूरे भारत में मशहूर कर दिया था। इसके बाद ये नजर आए महेश भट्ट की फिल्म अर्थ में, जिसमें शबाना आजमी के साथ लीड कैरेक्टर में थे। इस फिल्म में भी इनकी एक्टिंग को बेहद पसंद किया गया था। यही वो वक्त था जब ये थिएटर से दूर होते चले गए और कमर्शियल सिनेमा से जुड़ते गए। इन्होंने Ghayal, Gupt, Border, Refugee, Loafer, China Gate, Pukar, Hera Pheri, Damini, Jo Jeeta Wohi Sikandar, Veerana, Khatta Meetha जैसी 150 से भी ज्यादा कमर्शियल फिल्मों में काम किया। kulbhushan kharbanda ने पंजाबी सिनेमा में भी काफी नाम कमाया है। इसके अलावा दीपा मेहता की फिल्म अर्थ, फायर और वाटर में ये नजर आए। साथ ही छोटे पर्दे पर भी इन्होंने काफी काम किया। लेकिन जब भी इन्हें पैरेलल सिनेमा में काम करने का मौका मिला, वो मौका इन्होंने कभी नहीं गंवाया, क्योंकि पैरेलल सिनेमा ही इनके अंदर के असली अभिनेता से इनके फैंस रूबरू हुए थे। सालों बाद ये फिर से थिएटर से जुड़े और अपने पुराने थिएटर ग्रुप पदातिक थिएटर के बैनर तले इन्होंने आत्मकथा नाटक में काम किया। इनके काम को रंगमंच के शौकीनों ने भी काफी पसंद किया। और केवल इस नाटक में ही नहीं, सखाराम बाइंडर, एक शून्य बाजीराव और हत्या एक आकार की जैसे नाटकों में इनकी अदायगी को पसंद किया गया। वेब सीरीज के चलन में भी इन्होंने अपना नाम दर्ज कराया और लव शॉट्स नाम की एक वेब सीरीज में नजर आए। इसके बाद mirzapur में काम करके तो इन्होंने वेब सीरीज की दुनिया में अपना नाम अमर करा लिया।
2020 में ये बीबीसी की mini series a suitable boy में नजर आए। बात अगर इनकी निजी जिंदगी के बारे में करें तो इन्होंने साल 1965 में महेश्वरी देवी से शादी की थी। महेश्वरी देवी एक शाही परिवार से है और राजस्थान के प्रतापगढ़ राजघराने में पैदा हुई है। kulbhushan kharbanda से पहले महेश्वरी देवी की शादी कोटा के महाराज से हुई थी, लेकिन किन्हीं कारणों के चलते वो शादी टूट गई थी। kulbhushan kharbanda और महेश्वर देवी की दो बेटियां हैं, श्रुति खरबंदा व कृति खरबंदा। ये बात भी हैरान करने वाली है कि इतनी सारी फिल्मों में जबरदस्त परफॉर्मेंस देने वाले kulbhushan kharbanda को फिल्म इंडस्ट्री ने कभी किसी खिताब या अवार्ड से नहीं नवाजा। साल 1986 में यह फिल्म गुलामी में अपने रोल के लिए Filmfare best supporting actor के लिए नॉमिनेट जरूर हुए थे, लेकिन वो अवार्ड इनका ना हो सका। मानना है कि kulbhushan kharbanda जैसे महान कलाकारों को किसी और अवार्ड की जरूरत नहीं है, क्योंकि जनता उनके काम को बेहद पसंद करती है और उनके काम को पूरा सम्मान देती है। एक कलाकार के लिए भला इससे बढ़कर कोई और अवार्ड और क्या होगा। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye.